हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आज हम अपने एक फिर से नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आपको थंबनेल देखकर पता चल गया होगा कि हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हम लोग अपना e ration card कैसे डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में यही देखेंगे कि हम लोग अपना e ration card download कैसे करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ से ration card आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ आप अपने फ़ोन में भी रख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपके पास ration card होगा तो आप अभी जो आधार कार्ड अपडेट हो रहा है उसमें भी आप ration card, e ration card का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा देर न करते हुए चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। आपका एक लाइक हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए सिंपली हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ जाते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि मोबाइल से हम लोग कैसे अपना e ration card download करेंगे। तो चलिए सिंपली हम लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ जाते हैं और यहाँ पे मोबाइल के स्क्रीन पे आने के बाद आपको प्ले स्टोर में आ जाना है दोस्तों। और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है digi locker. जैसे ही digi locker सर्च करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ से इस digi locker को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपके सामने यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आएगा। जैसे ही इसको ओपन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए आएगा। सिंपली आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से नेक्स्ट कर देना है, let's go पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। और आपका यहाँ पे दोस्तों अगर अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करके आप यहाँ से अपना अकाउंट बना लेंगे। हालांकि मैंने पिछले वीडियो में, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं तो मैंने पिछली वीडियो में आपको इसी माध्यम से आपको बताया था कि कैसे आप अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करेंगे, तो उसमें आपको अकाउंट क्रिएट करना बताया गया था। तो सिंपली आप उसको भी देख सकते हैं, मैं एंड स्क्रीन में उसका वीडियो लगा दूंगा। और यहाँ पे आप अगर नया अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नेम डालना है। यहाँ पे नेम डालने के बाद डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे मेल है कि फीमेल है ये सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे छः अंक का आपको सिक्योरिटी पिन डालना है। पिन डालने के बाद यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालेंगे। ईमेल आईडी डालने के बाद नीचे में आधार नंबर डाल के सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही यहाँ पे आधार नंबर डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड रहेगा उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल के आप सिंपली सबमिट कर देंगे, आपका अकाउंट बन जाएगा। जैसे ही अकाउंट बन जाएगा तो उसके बाद आपको साइन इन करना होगा। साइन इन करने के लिए आपको यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर से भी साइन इन कर सकते हैं, आधार नंबर से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका अगर अकाउंट बना रहेगा तो आप यहाँ पे अपना आधार नंबर डालेंगे।
और आधार नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे सिक्योरिटी पिन आपने जो भी सेट किया रहेगा, छः अंक का मैंने जो सिक्योरिटी पिन बताया था वो सिक्योरिटी पिन यहाँ पे आपको डाल के सिंपली साइन इन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के और सबमिट कर देना है। यहाँ पे हमारा ओटीपी आ चुका है, मैंने डाल भी दिया है और सिंपली मैं इसको सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन अलाउ करने के लिए आएगा, तो मुझे नोटिफिकेशन इसका नहीं चाहिए इसलिए मैं don't allow पे क्लिक कर दिया हूँ। और दोस्तों ऊपर में आपको आपका फोटो और नाम दिखेगा और यहाँ से आपका आधार नंबर भी दिखेगा, या फिर आप जो जो यहाँ पे फैक्स किए रहेंगे डॉक्यूमेंट्स वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको सर्च पे क्लिक करना है और सर्च पे जैसे ही नीचे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है ration card. जैसे ही यहाँ पे ration card लिखकर सर्च करेंगे तो यहाँ पे ration card का बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको नीचे में आना है और नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं ration card bihar का एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। यहाँ पे देख सकते हैं, मैं माउस के माध्यम से आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे ration card जो बिहार का ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट पहले सेलेक्ट कर लेना रहेगा। तो मैं यहाँ पे पहले अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना राशन नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना राशन नंबर यहाँ पे डाल दिया है और राशन नंबर डालने के बाद गेट डॉक्यूमेंट्स पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ration card फैक्चिंग का आपको पॉपअप दिखेगा। तो थोड़ा सा आप वेट कर लेंगे, ये जो है हमारा ration card को फैक्च किया जा रहा है और यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे देख सकते हैं फैक्चिंग हो चुका है। तो सिंपली जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारा ration card दिखने लगेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों नीचे में हमारा जो ration card फैक्स होकर आ चुका है। सिंपली हम यहाँ पे आपका पहले से जो भी आप डॉक्यूमेंट्स फैक्स किए रहेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों एक बात आपको पता होनी चाहिए कि जो digi locker है ये आपको आ, सरकार इसको वैलिड किया है और ये आप कहीं भी इस digi locker का उपयोग आप सरकारी जगह पे भी आप कर सकते हैं, ये बिल्कुल वैलिड होता है। तो सिंपली यहाँ पे ration card पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो यहाँ पे ration card है वो यहाँ पे पूरा डिटेल्स के साथ आपको दिख रहा होगा। तो इसी प्रकार आपको यहाँ पे फिर यहाँ पे नीचे आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन है, जैसे उस डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये जो है हमारा फाइल में डाउनलोड हो चुका है। और डाउनलोड होने के बाद इसको आप चाहें तो कहीं शेयर भी कर सकते हैं, शेयर पे क्लिक करके, और आप इसको यूज में ला सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो हमारा पसंद आया होगा और वीडियो अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जो दोस्तों एक लाइक जरूर कर दे, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है ऐसे यूजफुल वीडियोस बनाने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।